बिसमिल्लारभ्मारहीम असलाम लेकूम वेलकम तो दे कोकिंग केटलोग आज हम बना रहे हैं कच्छे आम की चट्नी या कैरी की चट्नी इसके लिए मैंने दो अधत कच्छे आम लिये हैं और इनको क्यूब्स में काट लिया है इसके अलावा धनिया पुदीने के चंद पत्त हरी मिर्च था जायका और नमक हस्बे जायका इनको इसको आप हावन दस्ते में भी बना सकते हैं लेकिन मैं इसको चौपर में बनाऊंगी चौपर में सबसे पहले में हरी मेर्च शामिल करूंगे दनिया पुदीना अब तीस्पून सॉल्ट इसमें डालेंगे चॉप करते हैं गनिया पुदीना और हरी मिर्च हमारी चॉप हो गई है अब इसमें कच्चा आम या कैरी शामिल करेंगे और इसको चॉप करेंगे चटनी अच्छे से हमारी चॉप हो गई है अब इसको डिशाउट करेंगे कैरी की चटनी हमारी तयार है आप इसको ज़रूर बनाए आप इसको शब्राफ सकते हैं चावल के साथ खा सकते हैं और चॉपड में यह बहुत मजगी बनती है अब पलीज जुरू ट्राइ किज़ें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें अलाहाफिस